क्या आपके पास पैसा नहीं आ रहा? बहुत दिक्कत में है। शुक्ल पक्ष के बुधवार की शाम को किसी केले के पेड़ के पास जाएं, उस पर जल चढ़ाएं, हल्दी से तिलक करें और गुरु बृहस्पति का ध्यान कर पौधे से अगले दिन यानी कि गुरुवार को थोड़ी सी जड़ लाने की आज्ञा मांगे। दूसरे दिन सूर्य निकलने पर नहाकर केले के पेड़ की पूजा करें और लकड़ी के एक टुकड़े से पौधे की जड़ खोद कर निकाल लें और घर ले आएं। इस जड़ को गंगा जल से धोकर केसर के जल में डाल दें, आपके घर पैसा आने लगेगा। अभी माँ लक्ष्मी के मंत्रों की बात खत्म नहीं हुई है, कुछ और खास मंत्र और उनकी जानकारी आपको देने जा रही हूँ। ये बताऊंगी बातें जिससे माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होंगी, नाराज नहीं होंगी। और भी बहुत सारी बातें हैं, अब ये भी जान लीजिए। लक्ष्मी प्राप्ति के लिए क्या करें, क्या ना करें। सबसे पहले पूरी शुद्धता से जो मैं आपको मंत्र बताने जा रही हूँ उसका 108 बार माला से जाप करें। महालक्ष्मी मंत्र है ओम श्रीम ह्रीम कमले कमलाय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीम श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः। अब चांदी की एक छोटी सी डिबिया लें। अगर चांदी की उपलब्ध नहीं हो तो किसी और शुद्ध मेटल की भी डिबिया आप ले सकते हैं। इस डिबिया को ऊपर तक नाग, केसर और शहद से भरकर बंद कर दें। फिर आपको रात को इसकी पूजा अर्चना करनी है। इसे अपने लॉकर या दुकान के गले में रख दीजिए। रखने के बाद इसे खोलने की ज़रूरत नहीं है और ना ही और कुछ उपाय करने की। फिर जब दिवाली आएगी तब इसे वहीं रहने देंगे। आप खुद चमत्कार देखेंगे। अगर कारोबार में नुकसान हो रहा है, रवि पुष्य योग के दिन श्रद्धापूर्वक अमलतास के वृक्ष की पूजन करें। किसी भी महीने के शुक्ल पक्ष को ये प्रयोग शुरू करें और रेगुलरली तीन शुक्रवार ये उपाय करें। मंत्र नोट कीजिए, ओम श्रीम श्रीये नमः। इस मंत्र का 108 बार जाप करें। फिर सात साल से कम छोटी लड़कियों को आपको श्रद्धापूर्वक भोजन कराना है। भोजन में खीर और मिश्री जरूर खिलाएं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी जल्दी ही प्रसन्न होंगी, आर्थिक परेशानी खत्म होगी। जब भी कोई रत्न पूजन करके धारण करें, उसी समय उस रत्न से जुड़ी सामग्री का दान करना चाहिए। दिवाली वाले दिन ऐसा जरूर करें। ओम महालक्ष्मी नमः। दिवाली से शुरू करके रोजाना इक्यावन माला का चालीस दिनों तक इस मंत्र का जाप करें, आपकी गरीबी दूर होने लगेगी। इक्यावन माला रोजाना आपको कुछ मंत्रों का जाप करना है। वो कौन से मंत्र हैं नोट कीजिए। ओम आद्य लक्ष्मी नमः, ओम विद्या लक्ष्मी नमः, ओम सौभाग्य लक्ष्मी नमः, ओम अमृत शमे नमः, ओम काम लक्ष्मी नमः, ओम सत्य लक्ष्मी नमः, ओम भोग लक्ष्मी नमः, ओम योग लक्ष्मी नमः। ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णु पत्ने च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। रोज ग्यारह माला चालीस दिनों तक करें और उद्यापन करें, इसका चमत्कार होता है। जी हाँ, और एक मंत्र, ओम नमो धनदाय स्वाहा, दिवाली से शुरू करें और 21 माला रोजाना 40 दिनों तक करें। उसके बाद हवन और उद्यापन करें, जरूर लाभ होगा। सुबह गाय को आटे की पांच रोटी, लोई मत दीजिए, उसकी इंटेस्टाइन में चिपक जाता है, दीजिए। और जब वो लार टपकाए, उसकी लार जो हथेली पर लगे उसे अपने सिर पर लगा लीजिए, फिर चाहे नहा लीजिएगा। शाम को घर के आसपास के मंदिर में घी के दीपक जलाएं और दिवाली पूजन के समय श्रीम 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 मन में जपते रहें। रात को आपको गोपाल सहस्त्र नाम का पाठ जरूर करना है।